हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-03 lesson first sammanikaran पढ़ने वाले हैं। दोस्तों, sammanikaran जनरलाइजेशन एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आप आगे चल के नेट की तैयारी करोगे तो नेट के एग्जाम में histography से बहुत सारे क्वेश्चंस बनकर आते हैं और histography का सबसे पहला टॉपिक ही हमारा जनरलाइजेशन sammanikaran होता है। ठीक है, IGNOU के जो एग्ज़ाम होते हैं उसमें भी sammanikaran से कई सारे क्वेश्चंस बनते हैं। तो आज की इस वीडियो के अंदर में हम देखेंगे कि sammanikaran है क्या, ठीक है, sammanikaran से जुड़े हुए किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एग्जाम में, तो वो हम सारे कवर करने वाले हैं। ये जो आपको सॉफ्ट कॉपी दिख रही है IGNOU की साइट पे से डाउनलोड की गई है। अगर आपको चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन में सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिंक्स दिए हुए हैं, Telegram में आपको मिल जाएगा, तो आप वहाँ से जाके इसको ले सकते हो। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करें दोस्तों sammanikaran से रिलेटेड किस तरह के क्वेश्चंस IGNOU में पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे आपके बुक में तीन क्वेश्चंस दे रखे हैं और वही तीन क्वेश्चन अक्सर रिपीट करते हुए देखे जाते हैं। ठीक है, क्या होते हैं क्वेश्चन कि sammanikaran है क्या, जनरलाइजेशन है क्या। दूसरा क्वेश्चन, sammanikaran से जुड़ी हुई क्या आपत्तियां हैं, ठीक है, किस तरह की आपत्ति जो प्रॉब्लम्स हैं, ठीक है, लोगों को जो विचारक थे उनको पसंद नहीं आया, वो क्या पसंद नहीं आया उसके बारे में क्वेश्चन बन जाता है। तीसरा जो क्वेश्चन बनता है कि sammanikaran की अपनी क्षमता है, कैपेसिटी है, तो उस कैपेसिटी को कैसे इंप्रूव किया जा सकता है। ठीक है, तो ये तीन क्वेश्चंस बन जाते हैं। अब यहाँ पे एक नॉर्मल सा टॉक आता है, मतलब नॉर्मल से हम बात करें क्वेश्चन बन के आता है कि sammanikaran है क्या। तो sammanikaran को एक एग्जाम्पल के थ्रू हम समझते हैं कि सपोज करो आप एक रिपोर्टर हो, आपको एक घटना स्थल पर एक रिपोर्ट कवर करने के लिए भेजा गया है कि जाइए आप वहाँ पे रिपोर्ट कवर कीजिए कि हुआ क्या था। तो आप जाओगे, वहाँ पे सारी चीज़ें बिखरी हुई हैं, तो सबसे पहले आप वहाँ पे आसपास के जो लोग हैं, गवाह है, सबूत है, साक्ष्य है, उनसे जाकर आप बातचीत करोगे तो आपको एक स्टोरी बनेगी, हाँ ये चीज़ है, इस कारण से यहाँ पे भीड़ लगी हुई है। ठीक है, हुआ क्या आपको वो आइडिया मिल जाएगा। ठीक है, कैसे कैसे हुआ उसके हिसाब से मान लो किसी आदमी ने, आपने वहाँ पे पांच लोगों से बात किया, कितने लोगों से बात किया, पांच लोगों से बात किया। अब जो नंबर तीन वाला आदमी था उससे पहले सबसे पहले जाकर आपने बात किया, तो नंबर तीन वाला आदमी कहता है कि भैया मैं तो ना घटना खत्म होने के बाद आया, जब एकदम सब कुछ हो चुका था, तो उसने उसके बाद की स्टोरी बता दी। ठीक है, नंबर दो वाले से बात किया आपने, तो नंबर दो वाला कहता है कि भैया मैं तो बस अभी अभी जस्ट आपके पीछे पीछे ही आया हूँ, पर यहाँ पे ऐसे ऐसे हुआ था, वहाँ पे इसका कारण है, मैं उस बंदे को जानता हूँ, उसने उसके आगे की स्टोरी बता दी। ठीक है, नंबर पाँच वाले बंदे से मिले तो कहता भैया मैं तो यहीं पे खड़ा था, एकदम मेरे दुकान के सामने ही हुआ ऐसा। ठीक है, ये उसने बीच की स्टोरी बता दी। तो इस तरह करके पांच अलग अलग उन्होंने स्टोरी बताई। तो क्या आप जब उस रिपोर्ट को आगे पब्लिश करोगे, मतलब न्यूज़ में जब बताओगे, तो क्या पहले दो नंबर वाले की, तीन नंबर वाले की, ऐसा करके बताओगे क्या उल्टा पुल्टा नहीं बताओगे ना? आप अपने हिसाब से क्रमबद्ध तरीके में जोड़ोगे। क्रमबद्ध मतलब क्या, पहले कौन सी घटना घटित हुई, ठीक है, कारण क्या था, परिणाम क्या निकला, कैसे हुआ, क्या हुआ, वो सब कुछ जोड़कर बताकर फिर एक स्टोरी बनाकर दिखाओगे। आपको पहले क्या पता चला, बाद में क्या पता चला, उससे मतलब नहीं रहता, पर आप किस तरह से स्टोरी बताओगे वो मतलब करता है लास्ट स्टोरी। ठीक है, जो लास्ट कहानी बनेगी वो।
ठीक है, तो यही sammanikaran कहलाता है, जिसको क्रमबद्ध तरीके से तर्कसंगत संबंध के साथ में, तर्कसंगत संबंध मतलब क्या, एक लॉजिक बने, जो भी आप बोल रहे हो ना वो एक लॉजिक हो और उसका संबंध हो आपस में। ये नहीं कि आप वहाँ पे विवाह चल रहा है सीता जी का और आप ना कहानी बना बता रहे हो मुझे सती मैया की, ठीक है, विष्णु मतलब किसी भी पार्वती जी की कहानी बता रहे हो, ऐसा नहीं चले। ठीक है, नॉर्मल क्या हो कि जिसकी स्टोरी ये चल रही है वहाँ पे उसी का करेक्टर हो, ठीक है, ये यहाँ पे कहा जाता है। ठीक है, समझ में आता है। तो ये थोड़ा सा एग्जाम्पल था, आपको I hope so समझ में आया होगा sammanikaran होता क्या है। अब हम थोड़ा सा डेफिनेशन, बुक के डेफिनेशन पे आते हैं कि sammanikaran कहते किसे हैं। तो sammanikaran की हम बात करें कि sammanikaran है क्या, तो बुक में एक सिंपल सा डेफिनेशन दे रखा है कि अव्यवस्थित आंकड़ों एवं अस्पष्ट तर्क को संगठित करके उन्हें क्रमवार तरीके से प्रस्तुत करना। क्रमवार तरीका मतलब क्या, सीरियल वाइज प्रस्तुत करना, तथ्यों के बीच में संबंध स्थापित करना, संबंध और संपर्क स्थापित करना sammanikaran कहलाता है। मतलब अव्यवस्थित आंकड़े, जो आंकड़े सही नहीं है, उल्टे पुल्टे हैं, आगे पीछे हैं, उनको क्रमबद्ध तरीके से, अस्पष्ट तर्क, जो तर्क स्पष्ट नहीं है, ठीक है, उनको सही तरीके से संबंध एक दूसरे के बीच में बनाना, क्रमवार तरीके से, मतलब क्रमवार सीरियल वाइज तरीके से बनाकर प्रस्तुत करना, तथ्यों के बीच में जो संबंध है, जो भी तथ्य मिले आपको, ठीक है, फैक्ट मिले, उनके बीच में आपसी संबंध हो, ये नहीं कि दो अलग अलग स्टोरी बताने लग जाओ। तो वो संबंध को बीच में जो मतलब पूरा जो स्टोरी बनाया ना, वो sammanikaran कहलाता है, सिंपल सा लैंग्वेज। ठीक है, यहाँ पे ये sammanikaran हो जाता है। एक तो ये हो गया आपका डेफिनेशन। एक और अगर हम डेफिनेशन की बात करें, भैया ये वाला भी नहीं समझ में आया तो दूसरा बताओ। तो दूसरा जो डेफिनेशन है हमारा यहाँ पे आ जाता है आपके बुक में कि मोटे तौर पर sammanikaran वह साधन है जिसके जरिए इतिहासकार अपनी सामग्री को समझते हैं और तथ्यों के बीच में समझ दूसरे तक पहुंचाते हैं। जो तथ्यों की समझ है वो दूसरे तक पहुंचाते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे इतिहासकार की सामग्री मतलब क्या हुआ कि जो भी घटना घटी है ना, वो इतिहासकार की सामग्री हुई है। एक इतिहासकार जो व्यक्ति अगर वो हड़प्पा के स्थल पे जाता है, जो हड़प्पा की साइड है, मोहनजोदड़ो की साइड है, उस पर जाता है, तो उसके लिए वही सामग्री है उसकी, वो देख के बोलेगा कि क्या चीज़ें कैसे हैं, क्या है क्या नहीं है, तो वो उसकी सामग्री है। और उसके द्वारा, इतिहासकार के द्वारा जब उसको स्टडी किया गया, देखा गया, तो वो जब उस चीज़ों को ना एक जनरलाइजेशन तरीके से सबको समझ कर दूसरे को बताता है, तो वही जनरलाइजेशन बनता है। ठीक है, वही जनरलाइजेशन कहलाता है। समझ में आता है? तो ये हमारा जनरलाइजेशन पहला चीज़ हो जाता है। जनरलाइजेशन के तीन पार्ट होते हैं। ठीक है, इसके तीन वर्ग होते हैं, तीन वर्गों में विभाजित किया गया जनरलाइजेशन को। ठीक है, जनरलाइजेशन के तीन वर्ग कौन कौन से होते हैं? तो पहला एक होता है निम्न वर्ग, ठीक है, निम्न वर्ग। दूसरा होता है मध्य स्तरीय वर्ग, ठीक है, मध्य स्तरीय वर्ग। और तीसरा होता है व्यापक, व्यापक स्तरीय वर्ग। ठीक है, इस तरह से तीन पार्टों में इसको बांटा गया है। ठीक है, तो हम एक एक पार्ट को हम देखते हैं कि क्या क्या है इनके अंदर में। ठीक है, यहाँ पे देखोगे दोस्तों पहला आ जाता है आपका निम्न स्तरीय। निम्न स्तरीय क्या कहता है कि निम्न स्तरीय sammanikaran वह sammanikaran होता है जब हम किसी तथ्य घटना को किसी खांचे में ढालते हैं, उसका वर्गीकरण करते हैं, उसे कालबद्ध तरीके से बताते हैं, वो हमारा निम्न स्तरीय कहलाता है। मतलब सबसे छोटा स्तर का जो जो सबसे छोटा स्तर का sammanikaran होता है वो क्या होता है कि किसी भी घटना स्थल को, जो घटना घटी है, किसी भी घटना को तथ्य के अनुसार खांचे में ढालना कि क्या तथ्य कैसे कैसे है, ठीक है, वर्गीकरण करना कि इस तरह से इसको बांटा जा सकता है, और कालबद्ध तरीके से समय के अनुसार उसको बांटना। कालबद्ध तरीका सबसे इंपॉर्टेंट होता है हिस्ट्री के अंदर में। जब भी हम हिस्ट्री पढ़ते हैं तो कालबद्ध मतलब टाइम पीरियड के अनुसार से उसको विभाजित करना सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे वर्गीकरण करने का मतलब क्या है, जैसे मान लो आपने पाँच छः लाइन पढ़ते हैं हम, यहाँ पे पहला लाइन आ जाता है कि हड़प्पा सभ्यता का व्यापार बहुत विस्तृत था, इसके प्रमाण हमें मिलते हैं क्या, अलग अलग तरह की चीज़ों वहाँ पे मिली जाती पाई गई है, ठीक है। तो ये जो इस तरह का जो लाइन है, इस ये लाइन किस वर्गीकरण में बांटा जाएगा, तो यहाँ पे पाँच छः वर्गीकरण बना सकते हैं हम। आर्थिक वाले में, तो आर्थिक वाले में सिंपल सा आ जाएगा, आर्थिक वाले में ये आ जाएगा। व्यापारिक वाला अगर वर्गीकरण बना रखा है तो आपने व्यापारिक वाले में आ जाएगा। या फिर मान लो आप नगर नियोजन व्यवस्था पढ़ रहे हो हड़प्पा सभ्यता की, और हड़प्पा सभ्यता के नगर नियोजन व्यवस्था में दो चीज़ें आ जाती हैं, एक दुर्ग किला था, दुर्ग किला जो ऊंचाई पे बना था, और दूसरा था निचला शहर, निचला, ठीक है। निचला वाला क्या था, निम्न वर्ग के लोगों के लिए बनाया गया था। तो यहाँ पे जो निम्न वर्ग के लोग हैं, जो निम्न मतलब क्या है, यहाँ पे जाति सूचक शब्द में यूज कर रहा हूँ, ठीक है, निम्न वर्ग छोटे जाति, ठीक है। तो वहाँ पे जो निम्न वर्ग के लोग हैं वो जो आया ना, वो वर्गीकरण हो गया, ठीक है। वहीं पर अगर मैं कहता हूँ दुर्ग किला वो शाही परिवार के लिए बनाया जाता था, या फिर जो अधिकारी उच्च अधिकारियों के लिए बनाया जाता था, तो ये उच्च अधिकारी हुए ना, ये यहाँ पे वर्गीकरण कहला जाता है, ठीक है। यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल के लिए दे रखा है कि जैसे किसी व्यक्ति किसी जाति धर्म क्षेत्र इनके पेशे के आधार पर जब हम जोड़कर देखते हैं तो वो अमुक घटना विशेष वर्ग को दर्शाता है, ठीक है, विशेष वर्ष विशेष दशक शताब्दी में हुई थी, इसको दर्शाता है, ठीक है। और यही पहला निम्नकरण कहलाता है, निम्न स्तरीय वर्गीकरण sammanikaran कहलाता है। समझ में आता है। अब जैसे मान लो हम कहते हैं ना अठारह सौ सत्तावन की घटना है, अठारह सौ सत्तावन में क्या पूरे भारत में क्रांति हुई और अलग अलग जगह पे क्रांति हुई, ठीक है, बट उन सभी जगह को हम टाइम पीरियड के अनुसार से अठारह सौ सत्तावन को लेकर चल लेते हैं कि अठारह सौ सत्तावन में ये हुआ, ठीक है। उन्नीस सौ सैंतालीस की बात करते हैं कि हमारा भारत आज़ाद हुआ, और उन्नीस सौ सैंतालीस के दौरान में आज़ादी की जब प्रोसेस को पढ़ते हैं तो आप दिल्ली के अंदर में जो हो रहा था वो भी पढ़ते हो, बाहर जो हो रहा था वो भी पढ़ते हो, हर जगह का अलग अलग पढ़ते हो, ठीक है। पर हम उसको पूरा टाइम पीरियड के अनुसार से कहते हैं कि उन्नीस सौ सैंतालीस की घटना थी, ठीक है। हम भारत की आज़ादी का अगर बोलते हैं कि जो हमारा भारत का स्वतंत्रता संग्राम था वो किस प्रकार का था, तो उसमें पता नहीं हज़ारों घटनाएं हम स्टडी करते हैं, नमक आंदोलन से लेके भारत छोड़ो आंदोलन तक सब कुछ स्टडी करते हैं, दांडी मार्च से सब कुछ। पर सारे क्या एक टाइम पीरियड में घटा? नहीं घटा, पर हमने उसको वर्गीकृत कर दिया कि वो इस चीज़ के लिए है, ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ पे ये चलता है, निम्न स्तरीय वर्गीकरण के अंदर, sammanikaran के अंदर में आ जाता है। दूसरा यहाँ पे आ जाता है आपका मध्यम स्तरीय sammanikaran. मध्यम स्तरीय sammanikaran क्या कहता है कि मध्यम स्तरीय sammanikaran कहता है कि जब कोई इतिहासकार किसी विशेष अध्ययन के लिए विभिन्न क्षेत्र, विभिन्न तत्वों के बीच में अंतर संबंध खोजने का प्रयास करता है, ठीक है, मतलब किसी किसी विशेष विषय को पढ़ रहा है इतिहासकार, कोई है बंदा उसको स्टडी कर रहा है और विभिन्न तत्वों के बीच में अंतर संबंध स्थापित करने का प्रयास कर रहा है, तो उसी को हम यहाँ पे मध्यम वर्गीय मध्यम वर, मध्यम स्तरीय sammanikaran कहते हैं, ठीक है। कैसे एग्जाम्पल हम यहाँ से कह सकते हैं, जैसे देखो कुछ घटनाएं घटी और उसकी आगे पीछे की घटना को जोड़कर वो बताता है, ठीक है। जैसे मान लो अठारह सौ सत्तावन के अंदर में जो विद्रोह हुआ, भारत का प्रथम आज़ादी स्वतंत्रता संग्राम के तौर पे हम उसको देखते हैं, तो क्या अंग अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह पढ़ोगे तो डायरेक्ट क्या आप ये बोल दोगे कि बस मंगल पांडे उठा और जाके मार दिया अंग्रेजों को, मारना शुरू कर दिया, बाकी सब भी आ गए लड़ गए? ऐसा नहीं ना, उसकी शुरुआत बहुत पहले से हो रही थी और कारण देखोगे तो बहुत सारे थे। एक तत्कालीन कारण के तौर पे क्या देखा जाता है कि अंग्रेजों द्वारा एक राइफल बनाई गई थी और उस राइफल के जो गोली चलाने का पूरा प्रोसेस था उसमें एक अफवाह फैला दी गई थी या रियलिटी था, ठीक है, कि उसमें सुअर और गाय की चर्बी का उपयोग किया जाता है गोली को भरने के लिए। अब गोली को भरने के लिए क्या होता था पहले, जैसे राइफल ही होती थी ना, राइफल की नली, तो उसके अंदर में मुंह से गोली को छील कर, मतलब ऊपर की कवर उतार कर, ठीक है, उसको एक नली से ऐसे ऐसे साफ किया जाता था, ठीक है, उसको ऐसे ऐसे साफ करके फिर उसके अंदर में गोली डाला जाता था, फिर उसको चलाया जाता था। तो अब ऐसे लोगों के बीच में फैला दिया गया अफवाह, तो हिंदू लोग गाय की चर्बी नहीं खा सकते क्योंकि वो उसे पूछते हैं, मुसलमान लोग सुअर की चर्बी नहीं खा सकते, तो मतलब सुअर नहीं खा सकते। तो इस तरीके से चीज़ें थी, उसके कारण से सारी चीज़ें गड़बड़ होती चली गई और वो तत्कालीन कारण बनता है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का, ठीक है। तो एक दूसरे से हमने जोड़ा, ठीक है। अगर बंदा आप जाके डायरेक्ट सिर्फ ये रिपोर्टिंग कर दे कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ, ऐसे ऐसे हुआ, कारण क्या था भाई, किस कारण से हुआ, तो कारण जब तक नहीं बताएगा जब तक नहीं हुआ। तो मतलब एक घटना को दूसरे घटना से जोड़कर देखना, ठीक है, तथ्यों के अनुसार उसके बीच में अंतर संबंध खोजना ही मध्य स्तरीय sammanikaran कहलाता है, ठीक है। किसी की घटना के बीच में मध्य स्तरीय संबंध खोजना। जैसे आज का एक करंट एग्जांपल लेके चलते हैं। देखो हिस्ट्री के अंदर में ना कई बार स्टूडेंट्स मुझे बोल रहे थे कि सर आप टॉपिक से ज़्यादा बाहर की चीज़ें बता रहे हो। रीज़न ये होता है दोस्तों कि अगर आपको ये चीज़ें याद रहनी चाहिए, ठीक है, और एग्जाम्पल ही बेस्ट वे है हिस्ट्री को बोरिंग से बचने के लिए और समझने के लिए कि अगर आप एग्जाम्पल के थ्रू समझ रहे हो तो आपके माइंड में टॉपिक ज़्यादा समय तक रहेगा, अदरवाइज वो स्किप हो जाना है, ठीक है। अगर वीडियो आपको समझ में आ रही है ना कि जहाँ पे लग रहा है आपको समझ में आ रहा है तो बहुत अच्छा बात है, समझ में आ रहा है। अगर नहीं समझ में आ रहा है ना तो कमेंट कीजिए, मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे जाकर डायरेक्टली मुझसे बात कर सकते हो, Join कर सकते हो, जहाँ पे आपके डाउट सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। और समझ में आ रहा है ना तो ये अगर वैल्यूबल लग रही है वीडियो आपको तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिए। यहाँ पे एक करंट एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है। कल आपने देखा होगा, जो भी न्यूज़ फॉलो करते हैं करंटली, ठीक है, एकदम लगातार न्यूज़ फॉलो करते हैं, तो कल हमारे विदेश मंत्री जयशंकर जी वो अमेरिका गए हुए थे। अमेरिका दौरे पे टू प्लस टू मीटिंग थी, ठीक है, जिसमें हमारे विदेश मंत्री और रक्षा मंत्री दोनों गए हुए थे।
तो विदेश मंत्री से हमसे पूछा गया कि आप तेल रसिया से खरीद रहे हो और ये किसी ना किसी तरीके से वो युद्ध में, यूक्रेन के युद्ध में सपोर्ट कर रहा है, ठीक है, रसिया का सपोर्ट करने जैसा हुआ, जबकि पूरी जो कंट्री है वो इसको बाइकआउट कर रही है, तो आप क्यों नहीं कर रहे, ठीक है। तो जयशंकर जी ने बहुत अच्छे से डिप्लोमेटिक जवाब दिया जो मुझे बहुत इंप्रेसिव लगा और इवन कल पूरे मीडिया में वायरल हो रहा था वो जवाब। उन्होंने क्या बोला कि भैया हम तो जो थोड़े बहुत ऑयल खरीदते हैं ना, एनर्जी खरीदते हैं, वो हमारे सिक्योरिटी पर्पज से होता है, एनर्जी सिक्योरिटी पर्पज से खरीदते हैं, ठीक है। और हमारे एक महीने का जो डाटा है ना कि इतना हमने एक महीने में खरीदा, वो तो यूरोप जो आपका है, ठीक है, वो दोपहर में ही खरीद लेता है। आप पहले यूरोप को तो कंसर्न करो फिर हमारे पास आना। और इस तरह से उन्होंने जवाब दिया, वो बहुत ज़्यादा था, अच्छा था। तो क्या जो हम जवाब इस तरह से दे पा रहे हैं, क्या पहले हमारी स्थिति थी कि हम ऐसे जवाब दे पाएंगे? नहीं, पहले हमारी इस तरह की स्थिति नहीं थी। इवन आप अगर बारह बात करोगे ना, 2012 से पहले तक की स्थिति इस तरह की थी नहीं हमारी कि हम इस तरह से खड़े होकर किसी कंट्री के जो मतलब इतने पावर, सुपर पावर है, उसके खिलाफ उसके खिलाफ जाते हुए इस तरह का हम बयानबाजी कर सके, बिल्कुल भी नहीं। भारत के अंदर में आप जो मर्जी बोल दो, राहुल गांधी को उल्टा सीधा बोल दो, ठीक है, राहुल गांधी किसी को बोल दें वो चलेगा, पर इंटरनेशनल फॉरम मंच पे वो आप जाके नहीं बोल सकते हो, ठीक है। तो वो बहुत बड़ी रिलेशनशिप में चेंजेस आई। कैसे आई? तो जब ये हम विजिट करते हैं, अपनी पावर बढ़ाते हैं, ठीक है, दूसरे कंट्री के साथ में संबंध रिलेशंस बनाते हैं, ठीक है। अब मोदी जी की इतनी ज़्यादा पॉपुलैरिटी है, इतनी ज़्यादा जान पहचान है, ठीक है, उसके कारण से भी ये इम्पैक्ट यहाँ पे देखने के लिए मिलता है, क्योंकि हम पावरली स्ट्रॉन्ग बनते जा रहे हैं, ठीक है, तो ये इम्पैक्ट बनता है उसके कारण से। तो देखो अब दोनों घटना को हमने जोड़ के देखा, ठीक है, जो भी पॉलिटिकल एनालाइज करने वाले होंगे वो भी इसी तरह से जोड़कर देख रहे होंगे कि उसका कारण है कि आज हम ये बोल पा रहे हैं, ठीक है, उसका कारण है कि आज हम ना अमेरिका को खुलकर बोल पा रहे हैं कि हम रसिया से तेल खरीदेंगे नहीं, तो नहीं खरीद पाते भाई, आजकल अमेरिका के दबाव में होते, ठीक है। जैसे पाकिस्तान के अंदर में सत्ता परिवर्तित हुआ, ठीक है, कहीं ना कहीं माना जाता है रीज़न कि इमरान खान का, ठीक है, रसिया जाना युद्ध के समय में, यूक्रेन रूस युद्ध के समय में, उसका एक बहुत बड़ा कारण रहा सत्ता परिवर्तन का, ठीक है। तो भारत के अंदर में भी इस तरह की चीज़ें हो सकती थी क्योंकि हम तो खुलकर सपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें देखा जाता है क्योंकि हम पावर पावरफुल बनते जा रहे हैं, हमारी थोड़ी सी चीज़ों में चेंजेस आई हैं उसके कारण से, ठीक है, समझ में आता है। तो ये आपका ये बन जाता है मध्य स्तरीय sammanikaran, जिसमें किसी भी घटना के बीच में अंतर संबंध खोजने का प्रयास करना इतिहासकार के द्वारा मध्य स्तरीय अंतर संबंध मध्य स्तरीय sammanikaran कहलाता है, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे तीसरा आ जाता है हमारा व्यापक sammanikaran. व्यापक sammanikaran की हम बात करें कि व्यापक sammanikaran है क्या, तो यहाँ पे व्यापक sammanikaran के अंदर में कहा जाता है कि इतिहासकार जब समाज को बांधने वाले संभावी, ठीक है, व्यापक सूत्रों और महत्वपूर्ण संबंधों तक पहुंचता है, उसे हम व्यापक sammanikaran कहते हैं। कैसे? कि जैसे समाज, पूरे किसी समाज का बोध होना, ठीक है, अगर हम बोलते हैं अगर हम बोलते हैं कि जैसे जो अठारह सौ सत्तावन का युद्ध हो रहा था, अठारह सौ सत्तावन में जो कारतूस उपयोग की गई, वो मतलब उस कारतूस के थ्रू जो गाय की चर्बी होती थी वो वो मतलब ये नहीं बोल सकते ना मंगल पांडे को सिर्फ बुरी लगी, वो पूरे हिंदू समाज, जो हिंदू लोग थे ना, गाय की चर्बी के बारे में पता चलते ही उनको पूरे हिंदू समाज को बुरा लगा, ठीक है। और वही मुस्लिम, जो मुस्लिम लोग थे उनको पता चला कि इसमें सुअर की चर्बी यूज़ किया जा रहा है, तो उनको पूरे मुस्लिम समाज को बुरा लगा। मतलब पूरे किसी पूरे समाज का बोध होना, ठीक है। आर्थिक रूप से हम स्टडी करते हैं तो आर्थिक किसी टॉपिक की बात करते हैं तो वो मतलब राष्ट्रव्यापी, समाजव्यापी, विश्वव्यापी जब चीज़ों की हम बात करते हैं ना, ठीक है, तब हम ये व्यापक स्तरीय sammanikaran की बात करते हैं। व्यापक मतलब क्या, बड़े स्तर पर, ठीक है, व्यापक मतलब क्या, बड़े स्तर पर किसी चीज़ की हम बात करना। जैसे मान लो आप अगर आप जो ह्यूमन आरंभिक मानव के बारे में पढ़ते हो, ठीक है, फर्स्ट मैन आरंभिक मानव के बारे में जब आप पढ़ते हो तो आरंभिक मानव वाले में क्या कहते हैं कि मिस्र से, ठीक है, चीन से, अलग अलग जगह का स्टडी करते हैं, ठीक है। और हम कहते हैं कि ऑस्ट्रेलोपिथेकस जो था या फिर होमोनिड्स थे, ठीक है, या होमोनाइट थे, ये क्या हुआ कि वो धीरे धीरे विकसित हुए और वो इधर उधर फैले। तो वहाँ पे हम पूरे मानव जाति का विकास के बारे में बात करते हैं और विश्व स्तर पर बात करते हैं, व्यापक स्तर पर बात करते हैं कि किस तरह से फैला, ठीक है। कोरोना वायरस के बारे में बात करते हैं तो हम ये नहीं कहते कि चीन से निकला वुहान में ही रह गया बस ऐसा, हम उसको व्यापक स्तर पर देखते हैं कि क्या असर पड़ा पूरे विश्व में, ठीक है। तो कोरोना वायरस मतलब क्या, एक भारत की प्रॉब्लम नहीं, पूरे विश्व की प्रॉब्लम के तौर पे देखते हैं। वैक्सीनेशन वो सिर्फ भारत के अंदर बात नहीं है, पूरे विश्व की बात है। तो उस तरह से व्यापक स्तर पर किसी टॉपिक के बारे में डिस्कस करना, ठीक है, उसको बताना, वो व्यापक sammanikaran के तौर में जाना जाता है, ठीक है, समझ में आता है। एक और आता है यहाँ पे, एक और यहाँ पे आ जाता है हमारा, तीन तो हमारे sammanikaran के पार्ट हो जाते हैं, पर एक और एडिशनल है उसको भी जाना चाहिए, वो कहलाता है मेटा हिस्ट्री, ठीक है। मेटा हिस्ट्री क्या होता है, तो मेटा हिस्ट्री कहता है कि इतिहास पर इतिहास से बाहर का कोई सिद्धांत लादना, ठीक है। मान लो हिस्ट्री के ऊपर में ही हिस्ट्री से कोई बाहर का सिद्धांत ला के लाद देना मेटा हिस्ट्री कहलाता है, ठीक है। थोड़ा सा समझना डिफिकल्ट है, बट अब अगर आप इन सब चीज़ों को पढ़ोगे ना तब आपको समझ में आएगा, ठीक है। मेटा हिस्ट्री का जो मेन जो देखोगे यहाँ पे पद्धति जो विचारक है, मेटा हिस्ट्री का सिद्धांत जो है अध्ययन से उभर कर सामने नहीं आता। ये कोई अध्ययन बेस्ड नहीं है कि आप स्टडी किए, जैसे आप कोई हिस्ट्री का लॉजिक है आपने उसको बोला, पर उसके ऊपर किसी और बाहर का लॉजिक ला के लाद देना, ठीक है, थोप देना, पहले से जो चीज़ें हैं उसको चेंज करने की कोशिश करना, वो मेटा हिस्ट्री कहलाता है एक तरह का, ठीक है। और बहुत सारे विचारक इसको फॉलो भी करते हैं और बहुत सारे विचारक नहीं मानते हैं, क्योंकि ये रियलिटी को नहीं दिखाता है, ठीक है, बस जस्ट बोलने में अच्छा लगता है तो बोल दिया, ठीक है, वो चीज़ें रहती हैं। तो यहाँ पे मेटा हिस्ट्री की बात करते हैं, ठीक है। अगला टॉपिक आ जाता है sammanikaran की अनिवार्यता, ठीक है। sammanikaran की अनिवार्यता से मतलब क्या है कि भैया sammanikaran की जरूरत क्यों है, ठीक है, sammanikaran का जरूरत क्यों है। तो sammanikaran की जरूरत की बात करते हैं तो यहाँ पे कुछ पॉइंट्स दे रखे हैं, उसको फटाफट पॉइंट्स को हम स्टडी करते हैं जिससे ये चीज़ें क्लियर हों।
तो यहाँ पे sammanikaran का पहला पॉइंट्स की अगर बात करें ना, तो यहाँ पे sammanikaran क्या करता है, चयन करता है, ठीक है। चयन करने का ऑप्शन देता है कि चयन कैसे करना है तथ्यों के बीच में। जैसे मान लो आपके पास एक पूरा बकेट है, बकेट में आपको माला बनाना है, तो माला के अंदर में वहाँ पे हज़ारों मोतियाँ पड़ी हैं। अब आपको वहाँ पे लाल कलर की मोती है, सफ़ेद कलर की मोती है, ग्रीन कलर की मोती है। अब आपको सिर्फ सफ़ेद वाली मोती से, वाइट वाली मोती से ही माला बनाना है, तो उसमें से क्या करोगे, सिर्फ आप वाइट वाइट वाली मोती आप निकालोगे, ठीक है। तो चयन करना, ठीक है। जैसे आप स्टोरी बनाने गए, घटनास्थल पे गए कवर करने के लिए, जो मैंने स्टार्टिंग में एग्जांपल दिया था, वहाँ पे हज़ारों लोग हैं, आप हज़ारों लोग से पूछे और हज़ारों लोगों ने हज़ार स्टोरी बता दी आपको, ठीक है, जिसमें से हज़ार में से सिर्फ दस स्टोरी ऐसी थी जो उस घटनास्थल से मैच करती थी, बाकी जो उन्नीस सौ पंचानवे जो नाइन नाइन फाइव स्टोरीज थी वो बेकार थी, पांच स्टोरी काम की थी, ठीक है। तो सिर्फ आप पांच स्टोरी को जो चयन किया ना आपने, उनमें से सिर्फ वो घटनास्थल का जो sammanikaran कहलाएगा, ठीक है, वो sammanikaran बनेगा, ठीक है। समझ में आता है। एक यहाँ पे दूसरा पॉइंट आ जाता है कि दूसरा एकत्रित तथ्यों का क्रमवार और संबंध समूहबंध करना होता है, ठीक है। जैसे जो भी आपने आंकड़े इकट्ठे किए, जो भी तथ्य इकट्ठे किए, उसको क्रमवार तरीके से, मतलब क्या, उसको पूरा सीरियल वाइज तरीके से लगाना, ठीक है, वो यहाँ पर हिस्टो sammanikaran कहलाएगा, ठीक है। समझ में आता है। तो इस तरीके से और भी यहाँ पे पॉइंट्स है, जैसे जनगणना सांख्यिकी का ही लेना, जैसे जो भी आंकड़े हैं उसको सही तरीके से लेना, ठीक है, और सर्वेक्षण करना, ठीक है, सांख्यिकी सर्वेक्षण करना, आसपास में पता करना, ये सारी चीज़ें आ जाती हैं यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पे एक तीसरा पॉइंट आ जाता है हमारा sammanikaran से जुड़ी आपत्ति के बारे में, ठीक है, कि sammanikaran की आपत्ति क्या है, इसको लेकर एक बन जाता है पॉइंट। तो यहाँ पे sammanikaran की आपत्ति के बारे में हम बात करें कि आपत्ति क्या है, तो sammanikaran की आपत्ति की बात करते हैं तो कहते हैं तथ्यों को sammanikaran से अलग करने की आवश्यकता है, परंतु sammanikaran को तथ्यों से निकालना चाहिए, sammanikaran का ये तथ्य बनता है। मतलब जैसे देखो, तथ्य को जो भी तथ्य हैं, जो भी तथ्य हैं उनको sammanikaran से अलग करके देखो, ये कहा जाता है, ये आपत्ति है। मतलब जो भी विचारक हुए होंगे ना, उन्होंने ये आपत्ति दर्ज करी कि जो भी तथ्य आप sammanikaran में बताते हो उसको अलग करके देखो। तो इसका जवाब क्या देते हैं कि sammanikaran ही तथ्य बनाते हैं। जो तथ्य है ना, जब तक, जब देखो मैंने अभी बताया बकेट है, बकेट में बहुत सारी मोतियां हैं, आप जब तक वो मोतियां हैं, जब तक बकेट में पड़ा हुआ है वो मोतियां हैं, पर जैसे ही आपने मोतियों को उठाकर, व्हाइट वाली मोतियों को उठाकर आपने माले में पिरोया, ठीक है, तो वो माला बन गया। अब वो मोती नहीं रही, माला बन गया वो, ठीक है। तो ये कहता है कि तथ्यों को तथ्य sammanikaran से अलग करके देखना चाहिए, पर जबकि विचारक जो sammanikaran के जो सपोर्टर हैं वो कहते हैं कि sammanikaran ही उन्हें तथ्य बनाती है, sammanikaran से पहले तक तो कुछ थे ही नहीं, उनकी वैल्यू नहीं थी, sammanikaran आने के बाद में ही वो तथ्य बने हैं, ठीक है। पहली चीज़ ये कहा जाता है, ठीक है। दूसरा यहाँ पे पॉइंट यहाँ पे ये कहते हैं कि घटना अद्वितीय होती है और उसका भी एक अपना स्वरूप होता है, ठीक है। जो भी घटना होती है ना वो अलग अलग तरह की होती है, उसका एक अपना स्वरूप होता है, तो उसके स्वरूप को चेंज नहीं किया जाना चाहिए, ठीक है, ये कहा जाता है। और कहा जाता है कि एक रूपता का अनुसरण करना चाहिए, एक जैसा रखना चाहिए, जो आ, आ, मतलब घटना है ना, एक रूपता का अनुसरण नहीं करना चाहिए। जैसे देखो आपने कोई कांड पढ़ा, ठीक है, मतलब कोई किसी के स्टोरी पढ़ी, मर्डर केस पढ़ा, दूसरा फिर मर्डर केस और एक और पढ़ा, तब दोनों घटना को अगर जोड़ दोगे, दोनों को सेम एनालाइज से आप व्यू करोगे, एक मान लो मर्डर, एक मर्डर हुआ है, एक सुसाइड हुआ है, ठीक है, आप दोनों को सेम एंगल से आप स्टडी करोगे तो दोनों के आप कभी भी सॉल्यूशन में पहुंच नहीं सकते। तो यहाँ पे कहा जाता है कि भाई किसी भी अनोखेपन की तरह से नहीं समझा जा सकता, इसकी तुलना की जाती है, दोनों के बीच में कंपैरिजन जब तक नहीं करोगे जब तक आप इसको सॉल्व नहीं करोगे। दोनों को अगर सेम नजरिए से देखोगे तो कंपैरिजन नहीं रहेगा। कंपैरिजन मतलब क्या, किसी को अलग नजरिए से देखो, किसी को अलग नजरिए से देखो, तब आप उसके एंड रिजल्ट पे पहुंचोगे। तो ये sammanikaran की जुड़ी हुई आपत्तियां हैं जो विचारक सब अपने सामने रखते हैं, ठीक है। मतलब कुछ लोग कहते हैं कि जो भी घटना है उसका एक रूपता से देखा जाना चाहिए, मतलब एक नज़रिए से देखा जाना चाहिए, ये जरूरी होता है, जिसके बाद आप उसको समझ सकते हो। और सभी घटनाएं अद्वितीय होती हैं, अनोखी होती हैं, उसके हिसाब से मतलब एक जैसी होती हैं, तो उसको एक नज़रिए से देखो। पर यहाँ पे जो आंसर इसका देते हैं जो सपोर्ट करने वाले कि भैया एक नज़रिए से कैसे देखें हम इसको, अगर हम तुलना ही नहीं करेंगे दोनों के बीच में, कंपैरिजन ही नहीं करेंगे, तो हम उसके खासियत और बुराइयों को हम निकाल ही नहीं पाएंगे कि कमी क्या है और फ़ायदा क्या है इसके, ठीक है। तो ये यहाँ पे बताया जाता है, ठीक है। अगले पॉइंट की अगर हम बात करें तो उन sammanikaran को लक्ष्य बनाते हैं जो पूर्व निर्धारित किस्म के होते हैं और ऐतिहासिक यथार्थ पर थोपे हुए दिखाई देते हैं, ठीक है। जो ऐसे sammanikaran की बात करते हैं कि जो पूरी तरह से लक्ष्य बनते हैं और ऐसे लगते हैं कि थोपे हुए हैं, इतिहास के ऊपर में वो थोपे हुए हैं, इसके बारे में बात करते हैं कुछ चीज़ों को लेकर, ठीक है। तो यहाँ पे कहते हैं कि sammanikaran पर्याप्त ढंग से प्रमाणित नहीं होते। जो sammanikaran है वो खुद भी प्रमाणित नहीं करते कि ये सही तरीके से है, ठीक है। बस उसको एक स्टडी करने का जरिया बना लिया जाता है कि हाँ ये जरिया है, इसके थ्रू आप आसानी से पढ़ सकते हो। पर sammanikaran कभी प्रमाणित नहीं करता, प्रूफ नहीं करता कि ये जो आप पढ़ रहे हो ये सेम इसी तरीके से घटित हुआ है, ठीक है। आप अगर हड़प्पा सभ्यता की स्टडी करोगे तो हड़प्पा सभ्यता में जो भी जितने भी विचारक हैं या इतिहासकार हैं वो जो भी टॉपिक्स बताते हैं, क्या वो ऐसा ही हुआ था रियलिटी में? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। वो क्या करते हैं, एक अनुमानित तौर पर बताते हैं कि ये वाला घटना ऐसे घटा होगा, ठीक है, वहाँ पे नगर नियोजन व्यवस्था ऐसी थी, वहाँ पे स्नानागार ऐसे थे, ठीक है। वो एक सिर्फ अनुमानित तौर पर आंकड़े प्रस्तुत करते हैं और वो सच्चाई हो ये जरूरी नहीं है, ये वही sammanikaran यहाँ पे कहता है दोस्तों, ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ पे ये हो जाता है नॉर्मली sammanikaran के ऊपर में कुछ चीज़ें कहा जाता है कि क्या होना चाहिए, कैसे समझा जा सकता है। तो यहाँ पे sammanikaran के लिए सजेशन दिया जाता है कि खुली बहस हो, ठीक है, sammanikaran को ऊपर में खुली बहस हो। जैसे कोई भी टॉपिक स्टडी किया तो उसके ऊपर में पूरी तरह से आओ सामने में बैठो और खुली बहस करो भाई, जिससे आपको sammanikaran के ऊपर में डाउट क्लियर हो। प्रमुख समस्या sammanikaran के स्तर को प्रकार को लेकर होता है कि क्या उसका जो लेवल है, स्तर है, वो सही है, ठीक है, उसकी स्तर जो पहुंच है वो सही है, पहुंचता है उस स्टोरी तक या नहीं, ठीक है, उसको लेकर होता है। और ये सत्य है, वैध है, ठीक है, जो भी स्टोरी आप बताया जा रहा है वो सत्य है, वैध है, उसके ऊपर में बात किया जाता है। क्या ये प्रमाणित करता है, इसका इस्तेमाल किया जा सकता है प्रमाण के तौर पर, ये इसके बारे में यहाँ पे बात करता है। तो तीन तरह के और यहाँ पे जो मैंने बताया था ना आपत्तियाँ, वो आपत्तियाँ यहाँ पे आ जाती हैं। क्योंकि नॉर्मली देखो किसी भी घटनास्थल पर, जैसे आप हड़प्पा की साइड पे ही जाओगे तो आपको क्या मिलेगा, वहाँ पे खंडर खंडर मिल रहा है। अब आप उसके हिसाब से अपनी एक स्टोरी बनानी पड़ेगी आपको कि यहाँ पर ये होता होगा वो होता होगा, जो मतलब आपको रियलिटी दिख रहा है उसके हिसाब से आप एक स्टोरी क्रिएट कर लिए, ठीक है। अब उस टाइम पीरियड में ना मैं था ना आप थे ना कोई और था, ठीक है, तो पता कैसे चलेगा कि रियलिटी क्या है। तो जो आपने स्टोरी बनाई है ना उसके अंदाज पे जिसकी सिमिलर होगी ना ज़्यादा, उसी को हम आगे बढ़ाते हैं कि हाँ ये वाला सही था, ठीक है। तो इस तरीके से स्टडी की जाती है हिस्ट्री को, क्योंकि कोई बताया थोड़ी ना। अब जैसे first world war second world war की बात करते हैं तो उस समय के काफ़ी सारी वीडियो रिकॉर्डिंग्स पड़ी हुई है, न्यूज़पेपर कटिंग्स पड़ी हुई हैं, तो वो एक हिस्ट्री बन गई। पर अगर आप मौर्य साम्राज्य की बात करते हो तो हमारे पास उतने ज़्यादा स्रोत नहीं है, ठीक है, एग्जैक्ट स्रोत नहीं है, तो उसके आधार पर हम बात करते हैं। कुछ चीज़ें जो हैं उसके आधार पर हम दोनों चीज़ को इंटरलिंक करके पढ़ते हैं, जिससे हमें पता चलता है कि हाँ ये चीज़ें मौर्य साम्राज्य के अंदर में घटित हुई थी, ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ पे ये वाला पॉइंट आ जाता है दोस्तों। अगला हम बात करें sammanikaran की भूमिका के बारे में, ठीक है, कि sammanikaran की भूमिका क्या है। मेनली क्वेश्चन जो तीन बनते हैं वो मैंने बता दिया आपको, ठीक है। यहाँ पे sammanikaran की भूमिका के बारे में बात करें कि sammanikaran की भूमिका क्या है, तो यहाँ पे पहला आ जाता है कि यह उसके तथ्यों को संयोज के सिद्धांत पर, संयोजन के सिद्धांत प्रदान करता है। जो तथ्य होते हैं उसके संयोजन का सिद्धांत प्रदान करता है। वह इतिहासकार के अभिकल्पना का पैना करता है, जो अभिकल्पना उसकी सोच होती है ना, दृष्टि होता है, उसको और व्यापक बनाता है इतिहासकार के। तीसरा पॉइंट यहाँ पे आता है कि वह इतिहासकार के निष्कर्ष को निकालने में हेल्प करता है, ठीक है, कार्य संबंध, निष्कर्ष, परिणाम, प्रभाव को निकालने में वो हेल्प करता है। यहाँ पे पांचवा चौथा पॉइंट आ जाता है कि अधिक सटीक कहते हो sammanikaran का इतिहासकार नए तथ्यों और स्रोतों को खोजने में प्रेरित करता है, ठीक है, अधिक सटीक मतलब जो एकदम एग्जैक्ट जो रिजल्ट निकले उसके लिए, ठीक है, इतिहासकार को मोटिवेट करता है कि आप इस तरीके से चीज़ें कर सकते हो, क्योंकि ये ईजी बना देता है हिस्ट्री को, ठीक है, हिस्ट्री एनालाइजेशन को ईजी बना देता है, इतिहास लेखन को ईजी बना देता है, ठीक है। यहाँ पे अगला पॉइंट की बात करें तो sammanikaran इतिहासकार को पुराने और जाने पहचाने तथ्यों के बीच में संबंध कायम करने के बीच के लिए हेल्प करता है, ठीक है। जैसे मान लो आपने नगर नियोजन सभ्यता हड़प्पा का पढ़ा, उसके बाद अगर आप मिस्र का पढ़ोगे तो दोनों के बीच में कंपैरिजन करना आसान हो जाता है कि हमारे यहाँ पे ऐसा था, वहाँ पे ऐसा है, क्या दोनों के बीच में इंटरलिंक तो नहीं है, क्या पता मिस्र से ही लोग चलकर भारत आए हों या भारत से ही लोग चलकर मिस्र गए हों, तो ये हमें समझने में हेल्प करती है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर जाता है, ठीक है, समझ में आता है। तो ये इस तरह से कुछ ये पॉइंट्स हो जाते हैं जो sammanikaran की भूमिका को दर्शाते हैं। और भी बहुत सारे हैं, आप इसको स्टडी करोगे तो आपको समझ में आएगा। मैं मेनली बेसिकली जो चीज़ें हैं वो मैं आपको बस समझा दे रहा हूँ, जिससे आपका चैप्टर एटलीस्ट क्लियर हो, ठीक है। अगला हम यहाँ पे बात करें, अगले पॉइंट्स की हम बात करते हैं कि sammanikaran के स्रोत क्या हैं, ठीक है। यहाँ पे स्रोत की बात करें तो किसी भी विषय पर उपलब्ध पिछला लेखन प्रमुख स्रोत होता है, ठीक है। जैसे मान लो आप इतिहासकार ने, कोई इतिहासकार ने पीछे कोई किसी टॉपिक पे लिखा है, ठीक है, तो वही प्रमुख स्रोत के तौर पे माना जाएगा। अगर मान लो आपको दोबारा से एक हिस्ट्री का बहुत बड़ा रिसर्चर के तौर पे अपॉइंट किया गया भारत सरकार के द्वारा, बोला गया हड़प्पा सभ्यता के आप दोबारा जाके खोज करो, तो आप क्या करोगे, पीछे जितनी भी बुक लिखी गई थी ना, रखाल दास बनर्जी हो उनकी रिसर्च पेपर हो, ठीक है, दयाराम साहनी हो उनके रिसर्च पेपर हो, आप उन सबको स्टडी करोगे और देन उसके बाद अपने लॉजिक्स जो भी हैं आप यहाँ पे बनाओगे हड़प्पा सभ्यता को लेकर, और वही आपका फाइनल लॉजिक बनेगा, ठीक है, तो मतलब जो पिछला लिखा हुआ जो भी लेखन स्रोत है प्रमुख स्रोत के तौर पे जाने जाते हैं। ठीक है, एक अन्य स्रोत के तौर पे क्या होता है कि समाज विज्ञान विषय, ठीक है, व्यक्तियों के व्यवहार, उत्प्रेरक, जन व्यवहार, भीड़ का व्यवहार, ठीक है, मतलब जो, जो समाज विज्ञान होता है ना, जो वहाँ पे लोग हैं, जो वहाँ की समाज है, जो वहाँ पे रियलिटी आप देख रहे हो, जिस तरह का वहाँ पे स्ट्रक्चर देख रहे हो, उनको देखकर स्टडी करके जो आपके मन में आ रहा है ना, ठीक है, उसके हिसाब से बनाना, ठीक है, वो यहाँ पे समाज विज्ञान के तौर पे वर्क करता है। ठीक है, और देखो जब हड़प्पा सभ्यता में जाओगे तो वहाँ पे नगरीकरण जब दिख रहा है तो आपको जो नज़र के सामने दिख रहा है उसके आधार पर आपने बता दिया कि भैया ये ऐसे है, ठीक है, तो वो भी एक हिस्ट्री का स्रोत के तौर पे हम देखते हैं। ठीक है, जिसको हम पुरातात्विक स्रोत भी कहते हैं। इतिहास, समाज, संस्कृति, राजनीतिक संबंधित मार्क्स वेबर और फ्रायड के सिद्धांत का sammanikaran प्रमुख स्रोत है। ठीक है, जो sammanikaran के जो प्रमुख संबोधक रहे ना कि कौन कौन से रहे sammanikaran के सपोर्टर के तौर पर, तो वहाँ पे कौन कौन आते हैं, ठीक है, वहाँ पे आते हैं मै, मैक्स वेबर और फ्रायड करके जो लोग हैं, ये सारे विचारक आ जाते हैं sammanikaran के सपोर्टर के तौर पर, जो इतिहास लेखन के अंदर में बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं दोस्तों। ठीक है, समझ में आता है। इतिहासकार वर्तमान के अध्ययन से भी sammanikaran प्राप्त करते हैं। आज की करंट सिचुएशन को भी स्टडी करके, जैसे आप देखो हड़प्पा सभ्यता ही पढ़ते हो या अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह पढ़ते हो, तो आज के समय में अगर अठारह सौ सत्तावन जैसा चीज़ें बने तो क्या होगा, भारत की स्थिति क्या रहेगी। उस समय तो हमें डिफेंड करना था अंग्रेजों को, तो हमने लड़ा और आपस में मिलकर लड़े और जीत गए। पर आज के समय में क्या होगा कि हिंदू मुस्लिम बन जाएगी, ठीक है, और आपस में लड़कर हम एक दूसरे को काट मार काट करने शुरू कर देंगे। ठीक है, तो ये चीज़ें रहती हैं। तो आपस में जो वर्तमान है, वर्तमान से भी वो स्टडी करते हैं, ठीक है, वर्तमान को भी वो एक sammanikaran का आधार मानकर चलते हैं। ठीक है, समझ में आता है। लास्ट यहाँ पे टॉपिक आ जाता है दोस्तों हमारा sammanikaran की क्षमता में सुधार का। ठीक है, sammanikaran की क्षमता में सुधार की बात करें तो sammanikaran की क्षमता है क्या, ठीक है, सबसे पहले इसको देखें तो हमें अपने विचारों को निभाने की क्षमता में अर्जित करना, सुधार करना आना चाहिए। सभी sammanikaran के विचार रूप में समझ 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 जाते हैं। ठीक है, मतलब देखो हमें विचारों को निभाने की क्षमता अर्जित करना और सुधार करना आना चाहिए। जो भी आप चीज़ें मतलब जो भी विचार आप इकट्ठा कर रहे हो ना, उसको अर्जित करना, इकट्ठा करना, ठीक है, उसके अंदर सुधार करना कि जो भी चीज़ें गलती है सुधार करना, क्योंकि sammanikaran के विचार को विचारों के रूप में समझ जाता है कि समझा जाता है। देखो आपके पास बहुत सारे तथ्य हैं, आपने उसको इकट्ठा किया, तो उस तथ्य को आपके मतलब समय के सिचुएशन के अकॉर्डिंग उसमें सुधार किया जाना चाहिए, क्योंकि sammanikaran एक विचारधारा के तौर पर, विचार के तौर पर हम लोग उसको समझते हैं। ठीक है, sammanikaran क्या है, एक विचार के तौर पर हम उसको लेके चलते हैं। तो तथ्यों के, जरूरी तथ्यों के अनुसार सुधार किया जाना चाहिए। अब पता चला आपने जो तथ्य इकट्ठे किए हैं वो मैच ही ना करते हो, ठीक है, उसके अंदर में सुधार की जरूरत है पर आप सुधार नहीं कर रहे हो, इंप्रूव नहीं कर रहे हो, ठीक है, तो वो चीज़ें यहाँ पे कहता है कि यहाँ पे सुधार करने की जरूरत है। ठीक है, कैसे सुधारा जा सकता है क्षमता को, ये बताया जा रहा है यहाँ पे।
हमें तार्किक सिद्धांतों का प्रयोग करना आना चाहिए। जो लॉजिकल बेस्ड सिद्धांत होते हैं ना, उसका सही तरीके से प्रयोग किया जाना चाहिए। कई जगह पे आप हिस्ट्री जब पढ़ोगे ना तो वहाँ पे बोल दिया जाता है कि ऐसा था, पर उसका क्या लॉजिक बनता है वो नहीं बताया जाता, ठीक है। तो वो यहाँ पे कहा जाता है कि इसके बारे में हमें करना चाहिए। भाषा किसी भी इतिहासकार का मूल साधन होता है, तो ठीक है, तो हमें लैंग्वेज को इम्प्रूव करना आना चाहिए, ठीक है। किस तरह से लैंग्वेज को हम दर्शा सकते हैं, लैंग्वेज के थ्रू हम अपनी चीज़ों को कैसे एक्सप्लेन कर सकते हैं, वो आना चाहिए, ठीक है। भाषा ये हमें समझ में, आपको समझ में आ जाता है। आगे हम बात करें कि जिन बातों की इतिहासकार चर्चा करते हैं हमें व्यवस्थित तरीके से उनका अध्ययन करना चाहिए। जो मतलब जो भी पहले हिस्ट्री के जो लोग थे, ठीक है, इतिहासकार रहे हैं, ठीक है, अगर वो किसी टॉपिक को चर्चा करते हैं तो उसके बारे में हमें व्यवस्थित तरीके से अध्ययन करना चाहिए कि क्या उन्होंने बोला है, ठीक है, उसका परीक्षण करना चाहिए, उसको एनालाइज करना चाहिए, ठीक है, फिर उसके बाद में हमें उसके ऊपर में टिप्पणी करनी चाहिए। ये यहाँ पे सजेशन दिया जा रहा है, ठीक है। अगला यहाँ पे पॉइंट की हम बात करें तो अगला पॉइंट कहता है कि धारणाओं और सामान्यीकरण का परिमार्जन करना एक सतत क्रिया है, प्रक्रिया है। अतः मित्रों, सहकर्मियों और प्राध्यापकों के इन पर इर्द गिर्द चर्चा करना चाहिए। जैसे आपने मान लो कोई स्टडी किया सामान्यीकरण के परिमार्जन का, कोई तरीका आप मतलब कोई टॉपिक आपने स्टडी किया, तो स्टडी करने के बाद ये नहीं कि आपने जो समझा वही आपका लास्ट रिजल्ट हो। हिस्ट्री कभी भी ऐसा नहीं करता। जैसे मान लो रखालदास बनर्जी, दयाराम सहनी, ये सबने हड़प्पा सभ्यता के बारे में स्टडी किया, तो स्टडी करने के बाद डायरेक्ट उन्होंने पब्लिश नहीं कर दी। उन्होंने क्या किया, उसको ऊपर में लेकर कई सारे जो इतिहासकार थे आपस में चर्चा करी कि यार मेरे हिसाब से हड़प्पा में ऐसा ऐसा हुआ, तुम्हारे हिसाब से क्या है। तो सबने अपना अपना विचारधारा रखा, सबने आपस में डिस्कस किया, कहीं जगह पे करेक्शन हुई, कहीं जगह पे उसको काटा गया, कहीं जगह पे उसे मॉडिफाई किया मॉडिफाई किया गया। उसके बाद में जो लास्ट रिजल्ट बनकर आया वो हमारे सामने हड़प्पा सभ्यता बनकर आता है, ठीक है। नए विचार को, आलोचकों, ठीक है, ग्रहण सहनशीलता गुण अर्जित करना चाहिए, ठीक है। जो आलोचक है ना उनके बारे में भी सुनना चाहिए, आलोचक ने क्या कहा उसके ऊपर भी ध्यान देना चाहिए, उसके ऊपर भी हमें स्टडी करना चाहिए। ये सामान्यीकरण के अंदर में सुधार करने के लिए सजेशन दिया जाता है दोस्तों, ठीक है, समझ में आता है। एंड ऑफ द रिजल्ट आपका यहाँ पे खत्म होता है पूरा, ये जो टॉपिक था हमारा सामान्यीकरण का, जनरलाइजेशन का, ये खत्म होता है। यहाँ पे जो तीन क्वेश्चन बनते हैं आपके बुक के अंदर में, ठीक है, वो यही बनते हैं कि सामान्यीकरण है क्या, ठीक है, यहाँ पे सामान्यीकरण है क्या, सामान्यीकरण के जो इतिहास लेखन की हमें आवश्यकता क्यों है, ठीक है, यहाँ पे विभिन्न आपत्तियाँ क्या है, ठीक है, और उसके साथ साथ में हम सामान्यीकरण के अंदर में सुधार कैसे कर सकते हैं। तो ये तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं। अगर कहीं पे भी कोई डाउट है, कुछ चीज़ें समझ में नहीं आ रहा है, तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। और जो histography का टॉपिक है दोस्तों वो बहुत ह्यूज है, बड़ा है, ठीक है, और डिफ़िकल्ट भी है, इवन डिफ़िकल्ट भी है। रीज़न ये है कि हमने इससे पहले कभी histography पढ़ा नहीं है। इतिहास के हम सिर्फ स्रोत देखते हैं कि ये स्रोत है और इसके हिसाब पर हम चीज़ें बोल देते हैं, पर किस तरह से उस स्रोत को इकट्ठा किया जाता है, ठीक है, उसको हम फील करेंगे, यहाँ पे समझेंगे। तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, आप उसको स्टडी कीजिए सही से, क्योंकि जब आप आगे चल के नेट की तैयारी करोगे, ठीक है, प्रोफेसर बनने की तैयारी करोगे, पीएचडी करने की तैयारी करोगे, तो नेट में अक्सर इन टॉपिक से बहुत क्वेश्चंस बनते हैं, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है histography का, ठीक है, एक तरह से नब्ज है हिस्ट्री की, क्योंकि ये अगर आपको आता है, जो आप histography वाला चैप्टर पढ़ रहे हो, पूरा बुक पढ़ोगे, MHI03, तो आप किसी भी हिस्ट्री के ऊपर में अपनी टिप्पणी कर सकते हो, लिख सकते हो, बोल सकते हो। तो ये इंपॉर्टेंट है। और इसको समझने का सबसे ईजी तरीका क्या है कि आप एग्जाम्पल के थ्रू समझो, जिससे आपके माइंड में ज़्यादा देर तक रहे चीज़ें। अगर किसी को कुछ चीज़ें नहीं समझ में आओ इस वीडियो के अंदर में तो कमेंट कर सकता है, मैं दूसरी एक वीडियो बना दूंगा, या फिर आपको डायरेक्टली मुझसे कॉन्टैक्ट करके पूछ सकते हो, वहाँ से आपको समझ में आ जाएगा। आई होप सो आपके लिए वीडियो वैल्यूबल होगी। अगर वीडियो वैल्यूबल है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। Thank you for watching me, thank you for listening me, bye bye, take care, all the best.